एरवाई एरवाई चलो चलो कहानी सुनने चले। सब तैयार? एक दो तीन।
विष्णु को नई जगह देखना पसंद है, लेकिन उसे लंबी यात्राएँ नापसंद है। वो सोचता है कि काश हमारे पास यातायात के तेज गति से चलने वाले साधन होते। इसलिए हाइपरलूप के बारे में पढ़कर वो बस हवा में उड़ रहा है। व्हऊऊ! आम लोगों के लिए चलने वाला भविष्य का ये यातायात का साधन है क्या? सुनते हैं कहानी। Woohoo hyperloop. Original story Whoopee hyperloop by Sreelata Menon. Hindi में अनुवाद किया है Madhubala Joshi और चित्र बनाए हैं Satya Krishna Prakash. ये Pratham Books प्रकाशन की पेशकश है और कहानी सुना रही है Asawari Doshi. और ऐसी बहुत सारी कहानियां सुनने के लिए हमारी वेबसाइट पर जरूर आइएगा www.books-that-speak.com। चलिए सुनते हैं कहानी। नन्हा विष्णु सपने देखने वाला प्राणी है। वो हमेशा ख्यालों में खोया रहता है। उसे पढ़ना बहुत पसंद है, उसे घूमना भी बहुत पसंद है, लेकिन उसे हवाई अड्डे, रेलवे स्टेशन, टैक्सी स्टैंड और बस अड्डे पर बैठे इंतजार करने से नफरत है। उसे एक जगह से दूसरी जगह जाने में लगने वाला समय भी नापसंद है। काश मेरे पास एक जादुई कालीन होता, वो सोचता। मैं अलादीन की तरह निश्चिंत होकर पलक झपकते ही एक जगह से दूसरी जगह पहुंच जाता। शुरू शुरू में लोग एक जगह से दूसरी जगह कैसे जाते थे? वो पैदल जाते थे। फिर वे गधों, घोड़ों, ऊंटों और हाथियों की सवारी करने लगे। जब पहिया बना तब वे बैलगाड़ियों और दूसरे वाहनों से हर जगह जाने लगे। उसके बाद भाप के इंजन का आविष्कार हुआ और ट्रेनें बनी, फिर मोटर कार आई और लोग अधिक तेजी से दूसरी जगह जाने लगे। ये कारें अपने अंदर लगे दहन इंजनों से चलती थी। राइट बंधुओं ने इस इंजन पर काम किया ताकि हवाई जहाज उड़ाए जा सके। उसके बाद इंजीनियरों ने मनुष्यों को चांद तक ले जाने के लिए रॉकेट तैयार किए।
लेकिन हम अब भी अलादीन के जादुई कालीन से धीमे क्यों हैं? विष्णु सोचता रहता। उसने अपनी माँ से पूछा, उसने अपने पिता से पूछा, यहाँ तक कि उसने अपने स्कूल में शिक्षक से भी पूछा। कोई भी उसके प्रश्न का उत्तर नहीं दे पाया। उसके पिता ने कहा, आज हम जितनी तेजी से सफर करते हैं, उससे ज्यादा तेजी से सफर करना कभी संभव नहीं रहा था। हम चेन्नई से बेंगलुरु रेल या बस से पाँच छह घंटों में पहुंच सकते हैं और हवाई जहाज से तो सिर्फ पैंतीस मिनट ही लगते हैं। और तो और तुम हवाई जहाज से दिल्ली से वॉशिंगटन बस सोलह घंटों में पहुंच सकते हो। जापानी बुलेट ट्रेनें कुछ ही घंटों में एक द्वीप से दूसरे द्वीप तक पहुंचा देती है। तुम और कितनी तेजी से जाना चाहते हो विष्णु? कितनी दूरी 40 मिनट में पूरी हो जाती है। अगर हम पैदल चले तो चार किलोमीटर, अगर हम कार से जा रहे होंगे तो 40 किलोमीटर, अगर हम ट्रेन से सफर कर रहे हैं तो 60 किलोमीटर, और अगर हम हवाई जहाज से जा रहे होंगे तो 40 मिनट में 600 यानी कि 600 किलोमीटर ट्रैवल कर सकते हैं। ये लोग मेरी बात समझ ही नहीं पाते, विष्णु सोचता। सफर करते हुए उसे हमेशा लगता कि काश मैं अलादीन होता, तब जादुई कालीन पल भर में मुझे कहीं भी पहुंचा देता, एकदम रॉकेट की तरह, और वो भी मुफ्त में। उसने अपने सबसे अच्छे दोस्त राहुल से अपने दिल की बात की। एक दिन उसने अखबार में मोटे-मोटे अक्षरों में छपी एक खबर पढ़ी जिसने उसकी नन्ही सी दुनिया को बस घुमा ही दिया। खबर थी हाइपरलूप, आधुनिक युग का जादुई कालीन। वो अपने दोस्त के घर भागा और उसे बताया, राहुल, हाइपरलूप आ रहा है, वो किसी भी ट्रेन या हवाई जहाज से ज्यादा तेज होगा। वो क्या है? राहुल की बहन अनुराधा ने उनकी बातचीत में शामिल होते हुए पूछा। ये यातायात का एक बड़ा जबरदस्त साधन है। मैंने इसके बारे में अभी-अभी अखबार में पढ़ा। वैज्ञानिक इसे हाइपरलूप कह रहे हैं। ये छोटे डिब्बों वाला एक सिस्टम है जो लोगों को विशाल वैक्यूम ट्यूबों में से ले जाएगा। क्या इसे पटरियों या सड़कों की जरूरत नहीं पड़ेगी? राहुल ने पूछा।
नहीं, ट्यूबें जमीन पर खड़े किए गए ऊंचे ऊंचे ढांचों में लगाई जाएगी और सभी ट्यूबें एक लूप यानी चक्र में होंगी। राहुल और अनुराधा को हाइपर लूप के बारे में और बताते हुए विष्णु एकदम उत्साहित होता जा रहा था। खबर के मुताबिक हम चेन्नई से बेंगलुरु हवाई जहाज की गति से 35 मिनट में पहुंच जाएंगे। अभी जब हम ट्रेन या बस जाते हैं तो इस सफर में पाँच से छह घंटे लग जाते हैं। है ना मजेदार बात? अनुराधा के पास तो बहुत से प्रश्न थे। हम्म, ये चलेगा कैसे? क्या ये सुरक्षित है? मैंने बताया ना कि ये डिब्बे वैक्यूम ट्यूब्स के लूप्स में चलेंगे। कुछ डिजाइनर जिन्होंने इसका परीक्षण किया है वे मानते हैं कि ये सुरक्षित है। हालांकि अभी इसके बारे में कुछ भी कहना जल्दबाजी होगी, विष्णु ने जवाब दिया। तब तो वे बुलेट ट्रेन से भी ज्यादा तेज होंगे, राहुल ने कहा। हाइपरलूप पर काम कर रहे लोग इसे ध्वनि की गति के बराबर तेजी से चलाने का प्रयास करने वाले हैं, लगभग 1235 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से। अभी वे लगभग 323.5 किलोमीटर प्रति घंटा की गति को ही पार कर पाए हैं, विष्णु ने कहा। लेकिन कैसे? चकराया हुआ राहुल बोला। शून्य में डिब्बों को धीमा करने के लिए हवा का प्रतिरोध या घर्षण नहीं होंगे और वे फर्राटे से ट्यूबों में चलेंगे। जरा मिनटों में चेन्नई से बेंगलुरु फुर्र हो जाने की कल्पना तो करो, है ना गजब की बात? इस कल्पना ने ही उन्हें गुदगुदा दिया। वे हंसने लगे। हम्म, लेकिन कल तो हमें बेंगलुरु के लिए बस लेनी है, विष्णु बड़े दुख से बोला। उस रात विष्णु हाइपरलूप में घूमने के सपने देखता रहा। हाइपरलूप सपनों का वाहन। हाइपरलूप भविष्य की यातायात व्यवस्था है। इसके पर्यावरण हितैषी होने की आशा की जा रही है क्योंकि ट्यूब्स की छतों पर सूरज की रोशनी से बिजली पैदा करने वाले सोलार पैनल लगे होंगे, जिससे ये व्यवस्था स्वच्छ और अपने लिए ऊर्जा खुद बनाने वाली होगी। ये अभी शोध के स्तर पर ही है, इसलिए कोई भी हाइपरलूप जैसे यातायात के साधन की एकदम सही लागत नहीं जानता। कुछ लोग मानते हैं कि इसे बनाना बहुत ही महंगा पड़ेगा, लेकिन दुनिया में महान आविष्कार होते रहे हैं क्योंकि कुछ लोग हैं जो इनके बारे में सपने देखते हैं और इनकी कल्पना करते हैं। विष्णु बहुत सपने देखता है। आप किसके बारे में सपने देखते हैं?
आ, कहानी खत्म मुझे और एक सुननी है उसके बाद और एक। अच्छा अच्छा। आपको भी सुननी है ना और कहानियाँ? तो चलो मेरे साथ www.books-that-speak.com पर। एरवाई एरवाई।